नमस्कार साथियों, मैं अभिनय दीक्षित आप सभी का Agriculture GK के इस ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसा कि मैंने अभी कुछ दिन पहले आपको एक वीडियो के माध्यम से इन्फॉर्म किया था कि आपका राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से असिस्टेंट एग्रीकल्चर इंजीनियर की वैकेंसीज आउट हुई हैं और इन वैकेंसीज में ऑल इंडिया वाले अप्लाई कर सकते हैं। तो उस वीडियो को आप देख लीजिएगा और अगर अभी तक आपने इसमें अप्लाई नहीं किया है तो आप फॉर्म फिल कर दीजिएगा। नंबर ऑफ वैकेंसी काफ़ी अच्छी है और आपके पास एक गोल्डन चांस है गवर्नमेंट जॉब पाने का। तो बेसिकली इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि आपका जो ये वैकेंसीज आई हुई हैं आरपीएससी की असिस्टेंट एग्रीकल्चर इंजीनियर की, इसमें आपका जो एग्ज़ाम पैटर्न है और सिलेबस है वो क्या रहेगा। इसके अलावा आपका इसकी आप तैयारी कैसे कर सकते हो, जो प्री एग्ज़ाम है वो आपका कब तक हो सकता है, जानेंगे इसके बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अपने इस ऐप के बारे में। अगर अभी तक आपने हमारे इस ऐप को इंस्टॉल नहीं किया है तो इसे इंस्टॉल कर लीजिएगा। हमारे ऐप पे आपको एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग के सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के कोर्सेस, मॉक टेस्ट और फ्री नोट्स वगैरह मिल जाएगा। आप जा करके चेक कर सकते हो, जो कि आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा। इसके अलावा इस सिलेबस की पीडीएफ कॉपी भी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको जितने भी आरपीएससी के एग्रीकल्चर इंजीनियर के लिए जो एग्ज़ाम हुआ था प्रीवियस एग्ज़ाम्स, उनके जो पेपर हैं उनका सलूशन की वीडियो आपको प्रोवाइड की जाएगी। इसके अलावा प्रॉपर गाइडेंस भी आपको यहाँ पे मिलेगा। और एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग की जॉब की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हम बात कर लेते हैं आपका जो प्री एग्ज़ाम होगा उसके बारे में। तो प्री एग्ज़ाम जो आपका है ये केवल जो है एलिम-, एलिमिनेशन पर्पज़ के लिए है, यानी कि आपको इसके द्वारा केवल एलिमिनेट किया जाएगा। इसका मेरिट से कोई भी संबंध नहीं है। जो आपकी मेरिट बनेगी वो आपका मेंस एग्जाम से और इंटरव्यू से बनेगी। प्री एग्जाम जो क्वालिफाई नहीं कर पाएगा वो मेंस में नहीं बैठ पाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं, बात कर लेते हैं कि जो आपका प्री एग्जाम है उसका एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा। तो प्री एग्जाम जो आपका होगा उसमें जो पेपर रहेगा, पेपर में सेक्शन ए और सेक्शन बी होंगे आपके। अगर बात की जाए सेक्शन ए की तो सेक्शन में ए में आपका general knowledge and general science including GK, geography, economic, culture of Rajasthan, इसके क्वेश्चन देखने को मिलेंगे सेक्शन ए में। नंबर ऑफ क्वेश्चन यहाँ पे 100 रहेंगे, 200 मार्क्स के रहेंगे, यानी कि आपका एक क्वेश्चन का 2 नंबर मिलेगा आपको और 2 घंटे में आपको ये वाला पार्ट करना रहेगा। सेक्शन बी की अगर बात की जाए तो इसमें आपका एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग जो कि आपका ग्रेजुएशन लेवल का रहता है, अभी मैं आपको आगे सिलेबस इसका दिखाऊंगा, बताऊंगा। 100 क्वेश्चन आएंगे, 200 नंबर के रहेंगे, एक क्वेश्चन का 2 नंबर मिलेगा।
और दो घंटे में आपको यह करना रहेगा। कुल यहाँ पे आपके 200 क्वेश्चन होंगे, 400 नंबर रहेंगे और चार आवर आपके पास होगा समय। ऑब्जेक्टिव पेपर्स होंगे ये। तो ये आपका इसका जो है, जो प्री एग्जाम है उसका एग्जाम पैटर्न हो गया। प्री आपका ऑब्जेक्टिव नेचर का रहेगा और आपको प्री एग्जाम की जो मेरिट है उस मेरिट के बेसिस पे आप मेंस एग्जाम दे पाएंगे। जो प्री एग्जाम क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे वो मेंस में नहीं बैठ पाएंगे। फाइनल जो आपका सिलेक्शन होगा वो मेंस एग्जाम के बेसिस पे और आपका इंटरव्यू के बेसिस पे होगा। तो ये आपका प्री एग्जाम के बारे में इंफॉर्मेशन हो गई। इसके बाद बात कर लेते हैं कि आपका जो इसमें मेंस का एग्जाम है उसका क्या रहता है। जब आप प्री एग्जाम क्वालिफाई कर ले जाएंगे तो आपकी एक लिस्ट आएगी, उस लिस्ट के द्वारा अगर आप क्वालिफाइड होंगे तो आप मेंस का एग्जाम दे पाएंगे। और मेंस में आपका टोटल तीन सेक्शन रहेंगे। अगर बात की जाए क्या क्या आएगा तो पहले आपके दो रहेंगे कंपलसरी सब्जेक्ट। कंपलसरी में पहले आपका हिंदी का पेपर होगा और सोशल एस्पेक्ट्स ऑफ इंजीनियरिंग का पेपर होगा। ये आपका कंपलसरी है, सभी के लिए करना रहेगा सभी को। ये यहाँ पे आपका ये जो मेंस का एग्जाम रहेगा ये डिस्क्रिप्टिव होगा, यानी कि आपको जो है कॉपी पेन से लिखना रहेगा, इसमें कोई भी ऑब्जेक्टिव का सिस्टम नहीं है। तो मेंस एग्जाम आपका डिस्क्रिप्टिव होगा, सौ सौ नंबर का यहाँ पे आपका रहेगा ये सेक्शन ए और सेक्शन बी, तीन तीन घंटे में आपको ये करना रहेगा। और फिर आपका ऑप्शनल जो सब्जेक्ट रहेगा एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग, इसके दो पेपर होंगे। जो आपके दो पेपर होंगे इनमें आपका दो दो सौ नंबर का एक पेपर रहेगा और तीन घंटे आपको मिलेगा एक पेपर करने के लिए। तो ये आपका टोटल जो है नौ घंटे का रहेगा यहाँ पे और आपको चार सौ मार्क्स रहेंगे यहाँ पे आपके सभी पेपर्स के। तो आपका जो मेंस एग्जाम होगा उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा, इसके बाद बनेगी फाइनल मेरिट लिस्ट और आपका सिलेक्शन होगा। तो ये इसकी सिलेक्शन प्रोसेस हो गई। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं कि आपका और क्या-क्या इन्फॉर्मेशन आपको जाननी आवश्यक है। तो आपका जो मेंस एग्जाम होगा इसमें दो पार्ट होंगे, पहला रहेगा कंपलसरी वाला, दूसरा रहेगा आपका ऑप्शनल। कंपलसरी सभी को करना रहेगा, एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग वालों को करना रहेगा, अगर आप किसी दूसरे बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं तो वो उसको भी करना रहेगा। बाकी एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग वालों को जो एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग का है ऑप्शनल सब्जेक्ट वो चूज करके उसको अटेम्प्ट करना रहेगा। फिर आपका क्या रहेगा, यहाँ पे आपको तीन घंटे मिलेंगे एक पेपर करने के लिए और पेपर आपका डिस्क्रिप्टिव नेचर का होगा। फिर आगे बढ़ते हैं, फिर आपका जब मेंस एग्जाम हो जाएगा तो आपका लास्ट है स्टेज इसमें इंटरव्यू की। इंटरव्यू जो होगा आपका, इंटरव्यू में जो आपका कंपलसरी पेपर है उनमें आपको थर्टी फाइव परसेंट मार्क्स लाने होंगे।
कंपलसरी पेपर जो आपके दो होंगे उनमें आपको 35% मार्क्स लाने होंगे, तभी आप जो है इंटरव्यू के लिए क्वालिफाइड माने जाएंगे। और आपका जो दोनों पेपर रहेंगे कंपलसरी वाले, उनको मिला करके 40% मार्क्स से ऊपर आपके होने चाहिए, तभी आप दे पाएंगे इंटरव्यू। तो ये आपका इंटरव्यू के बारे में होगा इन्फॉर्मेशन। और जो आपका इंटरव्यू होगा ये आपका बहत्तर नंबर का होगा, 72 मार्क्स का यहाँ पे इंटरव्यू होगा। मैं आपको फिर से बता दूं, इसमें फॉर्म फिलअप चल रहा है। मैं एक वीडियो डाल चुका हूं जिसमें मैंने आपको बताया था कि क्या एलिजिबिलिटी है, क्या एग्ज़ाम पैटर्न, सिलेबस क्या होता है। उसमें मैंने सारी इन्फॉर्मेशन दी थी आपको ब्रीफ में। उस वीडियो को आप देख लीजिएगा। और अगर अभी तक आपने इसमें अप्लाई नहीं किया है तो अप्लाई कर दीजिएगा। नंबर ऑफ वैकेंसी काफ़ी अच्छी है, आपके पास गोल्डन चांस है यहाँ पे गवर्नमेंट जॉब पाने का। वीडियो में सिलेबस को डिस्कस करने से पहले मैं आपको इस कोर्स के बारे में इन्फॉर्म करना चाहूँगा। अगर आप सभी लोगों का ड्रीम है कि आप असिस्टेंट एग्रीकल्चर इंजीनियर बन सकें और बन करके एक गवर्नमेंट जॉब पा सकें, तो इस कोर्स को ज्वाइन करिए। मोस्ट अफोर्डेबल फीस पे क्वालिटी कंटेंट आपको यहाँ पे मिलने वाला है। इसमें आपको RPSC assistant engineer agriculture के सिलेबस के अकॉर्डिंग जो आपका एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग का पेपर होगा, उस पेपर के इम्पोर्टेंट टॉपिक की आपको वीडियो क्लास मिल जाएंगी। यहाँ पे ई बुक मिलेगी। ई बुक में आपका कंप्लीट सिलेबस जो एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग का है वो अच्छे से कवर किया गया है। ई बुक को आप प्रिंट कर सकते हो। टेन प्लस यहाँ पे आपको मॉक टेस्ट मिलेंगे जो कि आपके प्री एग्जाम का लेवल चेक करने में आपको काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। प्रीवियस ईयर के जितने भी पेपर्स आपके हैं एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग के, वो सारे आपको इसमें मिल जाएंगे। साथ साथ में आपको इंटरव्यू गाइडेंस भी आपको इसमें मिलने वाला है। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं या मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। टू थाउजेंड रुपीज़ की मिनिमम कॉस्ट पे, मिनिमल कॉस्ट पे आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। एग्रीकल्चर जीके ऐप को इंस्टॉल करें या हमारी वेबसाइट agriculture GK dot in पर जाएं, वहां से इस बैच को इनरोल करें और अपनी प्रिपरेशन को अच्छे से स्टार्ट कर दें। आपके पास ज़्यादा समय नहीं रहेगा प्री एग्जाम के लिए। अभी मैं आपको लास्ट में प्री एग्जाम कब होगा ये भी बताऊंगा। तो ये आपका कोर्स के बारे में इंफॉर्मेशन हो गई। और जो ये हमारी ई बुक है study guide for assistant agriculture engineer RPSC के लिए, इस ई बुक में आपका कंप्लीट एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग का पार्ट कवर किया गया है। इंग्लिश मीडियम की बुक है। ये ई बुक आपको कोर्स में मिलने वाली है, इसको आप प्रिंट कर पाएंगे। तो ये आपके लिए गुड न्यूज़ है। इससे आपका चाहे प्री वाला एग्जाम हो चाहे मेंस का एग्जाम हो, दोनों कवर हो जाएंगे। अच्छे से इसको पढ़ करके आप आराम से डिस्क्रिप्टिव भी लिख पाएंगे और ऑब्जेक्टिव भी अच्छे से कवर कर पाएंगे।
चलिए आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं कि इसका सिलेबस क्या है। तो सिलेबस में आपका पहला रहेगा कंपलसरी पेपर। कंपलसरी पेपर के सिलेबस की अगर बात की जाए तो यहाँ पे आपका जो जनरल नॉलेज रहेगा, जनरल साइंस रहेगा, इसके अलावा राजस्थान का जीके हो गया, जियोग्राफी, इकोनॉमी और कल्चर हो गया। करंट अफेयर की अगर बात की जाए तो इसमें आपका राजस्थान का करंट अफेयर, नेशनल और इंटरनेशनल करंट अफेयर पढ़ना रहेगा। जो एजेंसीज हैं उनकी एक्टिविटीज़ पढ़नी रहेंगी, गेम्स स्पोर्ट्स पढ़ने रहेंगे, स्टेट के, नेशनल के और इंटरनेशनल के, ये आपको पढ़ना रहेगा। नेक्स्ट आपका आता है हिस्ट्री एंड कल्चर। इसकी अगर बात की जाए तो हिस्ट्री और कल्चर में आपको जो इंडिया का पॉलिटिकल और कल्चरल हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है वो पढ़ना रहेगा। Major monuments and literacy works पढ़ने रहेंगे। इसके अलावा आपका जो फ्रीडम फाइट्स हुई थी उनके बारे में पढ़ना रहेगा। History culture of Rajasthan, special reference to medieval background पढ़ना रहेगा आपको। Socio economic life and organisation पढ़ना रहेगा। Freedom movement and political awakenings पढ़ना रहेगा। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे, आगे आपका है पॉलिटिकल इंटीग्रेशन, ये पढ़ना रहेगा आपको। लिटरेचर पढ़ना रहेगा, म्यूजिक, डांस एंड थिएटर पढ़ना रहेगा, religious belief, cults, saints, poet, warrior saints, लोक देवतास और लोक देवियास, ये पढ़ना रहेगा। नेक्स्ट आपका है हैंडीक्राफ्ट हो गया। इसके अलावा जो फेस्टिवल्स होते हैं राजस्थान में, कस्टम ड्रेसेस जो हैं वहाँ की, ऑर्नामेंट्स जो हैं, इस पर उनके बारे में आपको पढ़ना रहेगा। जो आपका फोल्क डांस वगैरह होते हैं, ट्राइबल एस्पेक्ट्स वगैरह पढ़ने रहेंगे। जनरल साइंस की अगर बात की जाए तो जनरल साइंस में बेसिकली आपको क्या पढ़ना रहेगा, electronics, telecommunication, satellite and elements of computer, both hard and software, research lab including CSIR managed national lab and institute, environment and pollution, ये सब पढ़ना रहेगा आपको इसके अंतर्गत। नेक्स्ट आपका आता है यहाँ पे economic development with special reference to Rajasthan. इसमें क्या पढ़ना रहेगा आपको, basically food and commercial crop जो है राजस्थान की, agriculture based industries, major irrigation and river valley project, project for development of desert and wasteland, Indira Gandhi canal project, growth and location of industries, industrial raw material, mineral based industries, small scale and cottage industries, export item, Rajasthani handicrafts. Next आपका है tribal and their economy, cooperative movement, tourism development in Rajasthan, various five year plan, objective and progress.
Major economic problem of Rajasthan and obstacles for economic development, current budget of Rajasthan and central government, economic reforms in India and their impact, commercial bank and other financial institute in Rajasthan, ये आपको पढ़ना रहेगा इसके अंतर्गत। फिर आपका नेक्स्ट आता है जियोग्राफी एंड नेचुरल रिसोर्स का सिलेबस। तो यहाँ पे आपको जो है जो फिजिकल फीचर्स हैं वर्ल्ड के, इंपॉर्टेंट जो प्लेसेस हैं, रिवर्स हैं, मॉन्यूमेंट्स हैं, कंटिजेंट्स हैं, ओशियंस, ये पढ़ना रहेगा। Ecology and wild life of India पढ़ना रहेगा। राजस्थान साइकोग्राफी पढ़ना रहेगा, जिसमें आपको क्लाइमेट हो गया, vegetation, soil design, broad physical divisions of Rajasthan, human resources, problem of pollution, unemployment, poverty, drought, famine and desertification in Rajasthan, natural resource of Rajasthan, mines and mineral, forest and land water. Next आपका है animals resources, wild life conservation, energy problems and conventional and non conventional sources of energy, ये सब कुछ पढ़ना रहेगा। तो ये आपका जो है कंपलसरी पेपर का सिलेबस यहाँ पे चल रहा है। फिर आपका आ जाता है ऑप्शनल पेपर। ऑप्शनल में आपका एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग की हम बात करेंगे, क्योंकि ये वीडियो आपकी एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग के लिए डेडिकेटेड है और इसी के लिए हमने कोर्स भी लॉन्च किया है। तो ये सिलेबस आपका एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग का है। देख लेते हैं क्या क्या पढ़ना रहेगा। पहला इसमें रहेगा surveying, levelling and land development. इसमें आपको बेसिकली लाइनर मेजरमेंट हो गया, different surveying device and method, land grading and levelling, contouring and terracing, earth work estimation, land development budgeting वगैरह पढ़ना रहेगा। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट आपका यहाँ पे आ जाता है सॉइल एंड वाटर कंजर्वेशन। इसका जो सिलेबस है, इस सिलेबस को यहाँ पे आप देख लीजिए अच्छे से। इसको अगर मैं पढ़ूंगा तो वीडियो काफ़ी लंबी निकल जाएगी। इसको आप देख लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर आपका नेक्स्ट है इरिगेशन का पार्ट। इरिगेशन वाले का भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। मैं साइड हो गया हूँ, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपको ये सब कुछ पढ़ना रहेगा। नेक्स्ट आपका है फार्म पावर एंड मशीनरी का पोर्शन। इसका यहाँ पे सिलेबस दिया हुआ है, इसको एक बार अच्छे से देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। यहाँ पे आपका दिया हुआ है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। नेक्स्ट आपका है एग्रीकल्चरल प्रोसेसिंग, इसका सिलेबस यहाँ पे दिया हुआ है, इसको देख सकते हैं आप। नेक्स्ट आपका है farm electrification and rural housing, इसका सिलेबस यहाँ पे मेंशन्ड है, इसको अच्छे से देख लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और लास्ट आपका आ जाता है रिन्यूएबल एनर्जी। रिन्यूएबल एनर्जी का जो सिलेबस है यहाँ पे सारा मेंशन्ड है, इसको आप देख सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये सिलेबस आपको पढ़ना रहेगा एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग वाले पेपर को कवर अप करने के लिए। अब लास्ट में हम बात कर लेते हैं कि आपका एग्जाम कब तक हो सकता है प्री का। तो प्री के एग्जाम डेट आउट हो चुकी है, यहाँ पे आप देख सकते हैं राजस्थान लोक सेवा आयोग की तरफ से।
छः तारीख को आपका जो है छः अगस्त को एक एग्ज़ाम कैलेंडर निकाला गया था, जिसमें आपका नंबर पाँच पे दिया हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, सहायक अभियंता संयुक्त प्रतियोगी प्रारंभिक परीक्षा 2024 28 नौ 2025 को परीक्षा आपकी होनी है रविवार के दिन, यानी कि आपके पास बहुत समय है करने के लिए। 2025 यहाँ पे दिया हुआ है, 24 नहीं है, तो ये आपको ध्यान देना है कि आपके पास लगभग अभी एक साल है। 28 नौ 2025 को परीक्षा आपकी होगी। यहाँ पे परीक्षा की दिनांक साफ साफ दी हुई है और रविवार को होगी। आपके पास काफ़ी समय है, आप अच्छे से तैयारी करिए, अच्छे से पूरा सिलेबस कवर कर डालिए, पढ़ डालिए। बाकी हमने जो अपना कोर्स लॉन्च किया है, मैं आपसे वादा करता हूँ उस कोर्स में आपका कंप्लीट सिलेबस अच्छे से कवर अप किया गया है। हमारी टीम आपको वो सारा कंटेंट प्रोवाइड करेगी जिससे आप एग्ज़ाम क्रैक कर सकें और एक गवर्नमेंट जॉब पा सकें। हमने जो कोर्स डिज़ाइन किया है उस कोर्स में हमने कंप्लीट सिलेबस को कवर किया है। हमारी जो ई बुक है उस ई बुक में हमने डिस्क्रिप्टिव और ऑब्जेक्टिव दोनों पेपर को ध्यान में रखते हुए कंटेंट को प्रिपेयर किया है। साथ साथ में मॉक टेस्ट भी आपको मिलने वाले हैं और प्रीवियस जितने भी एग्ज़ाम हुए हैं राजस्थान में उनके पेपर्स भी आपको उस कोर्स में मिल जाएंगे, जिससे आपको एक अच्छा खासा एग्ज़ाम लेवल का आइडिया मिल जाएगा और आप अपनी तैयारी अच्छे से कर पाएंगे। तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें, Agriculture GK ऐप को इंस्टॉल करें, हमारी वेबसाइट पे जाएं और वहां से कंप्लीट बैच को ज्वाइन करें, अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट कर दें। धन्यवाद।